देश में आपने 21 दिन का Lockdown आज घोषित किया है कोरोना से लड़ने के लिए। देश तो Lockdown के आपके इस आग्रह को मानेगा, परंतु सवाल यह है कोरोना से की महामारी से लड़ने के लिए आपने क्या किया? देश के स्वास्थ्य कर्मियों की सुरक्षा कैसे होगी? देश में रोजी रोटी के महासंकट से कैसे निपटा जाएगा? देश का किसान, देश का दिहाड़ीदार मजदूर, देश का मनरेगा वर्कर, देश का डेली वेजर, देश का एडहॉक और टेम्परेरी एम्प्लॉय, देश का छोटा छोटा दुकानदार और कर्मी और व्यवसायी 21 दिन अपना और परिवार का पेट कैसे पालेगा इस Lockdown के अंदर? स्वास्थ्य कर्मियों को आपने 15,000 करोड़ रुपए का कोरोना पैकेज देने की बात तो की, पर देश को यह नहीं बताया कि 1 फरवरी से 2 मार्च 2020 तक पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट बनाने के मापदंड ही स्वास्थ्य मंत्रालय और कपड़ा मंत्रालय ने निर्धारित ही नहीं किए। अब जब 2 मार्च को मापदंड निर्धारित किए हैं तो पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट फैक्ट्रियां बनाएंगी कब और वो डॉक्टर, नर्सेज और स्वास्थ्य कर्मियों को मिलेगा कब? देश को आपने ये भी नहीं बताया कि 19 मार्च तक देश का कॉमर्स मंत्रालय देश से वेंटिलेटर, देश से surgical mask, face mask, overall, इन सब को दूसरे देशों में 10 गुना कीमत पर निर्यात करता रहा। आज जब पूरी दुनिया में पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट और वेंटिलेटर उपलब्ध ही नहीं, तो हम पैसे से भी वो लेकर कैसे आएंगे? इसीलिए देश के डॉक्टर त्राहिमाम कर रहे हैं और कह रहे हैं कि उन्हें N95 mask चाहिए, उन्हें 3 लेयर मास्क चाहिए, उन्हें हैजमेट सूट्स चाहिए, परंतु वो उपलब्ध नहीं। कोविड-19 की टेस्टिंग फैसिलिटीज की भी यही स्थिति है। आज तक आप केवल 3 फर्मों को अप्रूव कर पाए हैं, परंतु प्राइवेट लेबोरेटरीज और फर्म्स आज तक कोविड-19 की टेस्टिंग किट उपलब्ध नहीं करवा पाई। और उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि इस देश का गरीब, इस देश का किसान, इस देश का दिहाड़ीदार मजदूर, मनरेगा वर्कर, दुकानदार, एडहॉक और कच्चा कर्मी, रेड़ी वाला, ठेले वाला, वो अपनी रोजी रोटी 21 दिन चलाएगा कैसे? उसके लिए आपके पास क्या इंतजाम है? और क्या मोदी जी आप जानते हैं कि पूरे देश में उड़ीसा, बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, यहां सब मार्च के आखिर से लेकर और 15 अप्रैल तक फसल की कटाई का सीजन है।
जब फसल की कटाई ही नहीं कर पाएंगे तो देश के अन्न भंडारण का क्या होगा? अगर किसान 21 दिन घर के अंदर बैठा रहा 14 अप्रैल तक, तो उसकी फसल की कटाई कैसे होगी? मजदूर की रोटी कैसे चलेगी? फसल को मंडी में कौन लेकर जाएगा? फसल की ढुलाई कौन करेगा? फसल की उतराई और उस सफाई कौन करेगा? और फसल की खरीद कैसे होगी? और अगर पूरा देश घर बैठा रहेगा तो क्या खड़ी फसल अब हम खेतों में नष्ट हो जाने दें? इसके बारे में तो आपने कुछ भी नहीं बताया। अच्छा होता आज अगर आप राहुल गांधी जी और कांग्रेस पार्टी की न्याय योजना लागू करने की घोषणा करते। हमारी ये मांग है कि आज पूरे देश में सबसे पहले न्याय योजना जिसमें कैश ट्रांसफर हर आदमी को होगा, उसको फौरी तौर से लागू कीजिए। हर जनधन खाते के अंदर, हर पीएम किसान योजना खाते के अंदर, हर पेंशन खाते के अंदर, हर पीडीएस खाते के अंदर 7,500 रुपया कम से कम दीजिए। 3 लाख से 5 लाख करोड़ का पैकेज दीजिए और इस पूरे समय में राशन मुफ्त दीजिए। तभी ये देश का किसान, इस देश का मजदूर, दुकानदार, रेहड़ी वाला, ठेले वाला, गरीब कर्मचारी और छोटा छोटा मजदूर अपनी जिंदगी चला पाएगा। एक तरफ कोरोना की महामारी का संकट और दूसरी तरफ रोजी रोटी का संकट, कैसे लोग अपने परिवार का पेट पालेंगे? मोदी जी, हम ये मांग करते हैं हाथ जोड़कर बड़ी विनम्रता से इस देश के गरीबों, साधारण और मध्यम वर्गीय नौकरी पेशा लोगों की तरफ से कि उन्हें अपने हाल पर मत छोड़िए।